Stove का क्या अर्थ होता है ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। Stove का अर्थ होता है चूल्हा, भट्टी, अंगीठी या तापक। तो कोई चूल्हा, भट्टी या जो अंगीठी होती है उसको हम Stove कहते हैं। जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि चूल्हे पर दूध गर्म हो रहा है तो आप कहेंगे the milk is warming on the stove. या अगर आप ये कहना चाहें कि उसने पानी का एक बर्तन चूल्हे पर रख दिया तो आप कहेंगे she put a pan of water on the stove. She put a pan of water on the stove. या अगर आप ये कहना चाहें कि चूल्हे की चिमनी से गहरा धुआं निकलता था तो आप कहेंगे the stove chimney discharged dark smoke. The stove chimney discharged dark smoke.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।